तो नमस्कार दोस्तों कैसे वाप सब भी सौगत आपका हमार राधाकंद बालकन गार्डेन यूटिब चैनल पे तो दोस्तों यह हमारा सेंसिविर्या प्लैंट है स्नेक प्लैंट है यह देख सकते आप यह हम चोटे से पॉट में मिट्य वाली प्लाव पॉट में ग्रो किया हुआ है और यह में थोड़ा उसकी इसना लूस कर रहा तो इसमें बहुत सारी चीटिया लगी हुई है पूरे सॉयल में चीटिया लगी हुई है दोस्तों क्यूंकि इसका कारण यह है कि इस मटके को मैंने ड्रेनेज नहीं किया है और उसके कारण इसमें नवी होने के कारण बहुत सारी चीटिया लगी हुई है तो दोस्तों अब देखते हम किस तरीके से इन चीटियों के भगा सक देना है और थोड़ा घुलने देना है पिटकरी को मिक्स कर लेना है किसी लखड़ी के या किसी स्टिक के साहता से इस तरके से पाच मिट में यह घुल जाती है और इस पानी को जो आपने देना है यह देख सकते आप दोस्तों इस तरीके से आपको थोड़ा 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 पानी इस पाट में डाल देना है यह देख सकते बहुत सारी चीटिया है और यह दूसरा हमारा सेंसी विरयका है जिसमें भी बहुत सारी चीटिया लगी हुए उसमें भी डाल रहे हम एक ग्लास काफी है दो पॉट में आज जो देख सकते हैं दोस्तों कि या फिटकेरी थी और दूसरा और एक होपाई है हल्टी हल्दी को उपर से चीड़क देना है विकेर देना है थोड़ी-थोड़ी हल्दी डालनी है पूरे सॉइल के उपर से इस तरीके से अधसे भी डाल सकते हैं कि स्प्रीड करना है उपर से स्वाइल पे हल्दी बहुत अधिक मात्रा में नहीं डालनी है कि इस तरीके से आपको हाथ से साहिता से या किसी चमच के साहिता से स्वाइल के उपर से डाल देना है यह देखिए दोस्तों कि यह हमारा सेंसीवर्यय का प्लांट है बहुत ही जबदस ग्रोथ है इसकी छोटी सी कटिंग हमने लगाई थी छोटे से पॉट में यह यह दूसरे सिंगोनियम प्लैंट में भी डाल रहे हम हल्दी एक चम्मच एक बड़े चम्मच हमने हल्दी लिए थी यह दोनों पॉट में डल चुकी है काफी है इस सर्के से आपको डाल देना है दोस्तों और यह देखिए दोस्तों रिजर्ट कुछ गंटों के बाद में ही सारी चिटिया निकल गई है देख सकते हैं दोस्तों बारिकी से इस पॉट में दबा के कि अभी इसमें हमने सॉयल मिक्स कर दी है हल्दी डालनी के बाद एक भी चिटी नहीं है तो यह दोस्तों यह सिंपल मेतड है आप भी यूश कर सकते हो तो बताएगा दोस्तों कमेंट्स में वीडियो कैसा लगा लाइक करिए शेर करिए सबस्राइब करिए ठैंक्यू दोस्तों